बिजनस आज जिस वीडियो पर हम बात करेंगे अगर आप उस बिजनस को चलाते हैं तो आपके बच्चे तो बहुत खुश रहने वाले हैं क्योंकि आज उनी के मतलब की चीज है जिसका बिजनस आप शुरू कर सकते हैं खाने पीने वाली चीज है जैम्स एंड जेली जी हां बच्चों की बहुत फेवरेट होती है जैम्स एंड जैलीज और जब भी मार्केट में जाते हैं तो तमाम छोट छोटे बच्चे होते हैं वो जैलीज को देखकर बड़े एक्साइटीड हो जाते हैं और खाने के लिए जिद करते हैं लेकिन कई बार मन में खयाल आता ह तो चलिए बिना देर की आपको बिताते हैं कि जैलीज का बिजनस आप कैसे शुरू कर सकते हैं इसके लिए कितने पैसे लगेंगे कितना मुनाफ़ा होगा किस तर पर आपको किस लेवल की मशीन लेनी पड़ेंगी अगर आप स्मॉल स्केल पर शुरू करना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है आप घर से ही शुरू कर सकते हैं और कई लोग जैलीज बनाते भी होंगे लेकिन हम जानते हैं कि जब आप किसी चीज का बिजनस शुरू करते हैं तो धेर सारा अमाउंट में कोई भी चीज है उसका प्रोडक्शन होता है यानि कि अगर आप घर के लिए ब सबसे पहले बात बचेट की कर लेते हैं कि बचेट एक ऐसा important factor है किसी बिजनस को शुरू करने से पहले जिसके बिना आप कुछ भी नहीं सोच सकते हैं लाव भानी वह तो दूर की बात है लेकिन बिजनस स्टार्ट करने के भी नहीं सोच सकते हैं तो चलिए बजट पर बात तका खरचा आएगा और अगर बड़े स्तर पर आपको बिस्नस करना है तो 10 लाग तक खरचा आएगा वहीं registration करवाने से पहले आपको company के लिए एक नाम भी सोचना होगा और उसी नाम पर अपनी company का registration होगा registration हो जाने के बाद आपको FSSEI license के लिए apply करना होगा दरसल हमारे देश में खाने की जितनी भी चीज़े बाजार में बेची जाती हैं, उन सभी कंपनीज के पास ये लाइसेंस होना जरूरी है FSS AI लाइसेंस के अलावा आपको वैट पंजीकरन की करवाना होगा और ये पंजीकरन आप लोकल अथॉरिटी के दफ्तर में जाकर करवा सकते हैं चलिए ये तो बात हो गई बजट की और साथ ही साथ किस तरह से आप रोजिस्टर कराएं अब बात कर लेते हैं मशीनरी के आप कम समय में जादा चीजें कैसे बना सकते हैं वो तो मशीन से ही पॉसीबल है तो आएटे बात करते हैं मशीनरी जैम और जैली बनाने के लिए आपको पलपर, मिक्सर, जूस, एक्स्ट्राक्टर, स्लाइसर, काप, सीलिंग मशीन और बरतन धोने वाली मशीन की जरूरत होगी देश भर में कहीं भी आप मशीन खरीच सकते हैं हमने भी कुछ वेबसाइट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं आप मशीन ऑनलाइन भी मगवा सकते हैं पलपर, मिक्सर, जूस, एक्स्ट्रैक्टर, स्लाइसर जैसे मशीने एक लाख रुपए के अंदर आ जाएंगी वहीं क्याप सीलिंग मशीन, बरतन धोने वाली मशीन की कीमते बच्चीस हजार रुपए से शुरू होती हैं लेकिन बड़े स्ताथ पर बिजनस करने के लिए आपको पूरी तरह से आटोमेटिक योनिट स्थापिक करना होगा जुसमें लगबग 10 लाख रुपए तक का खर्चा आएगा अब चूंकि सेटप कितने में और कैसे लगना है ये पता चल गया है तो अब नेक्स टेप है रॉव मेटिरियल जैम और जैली बनाने के लिए आपको कई तरह की सामगरी चाहिए और ये आपको आसानी से कहीं भी मिल जाती है जैसे फ्रूट उसके बाद ज़रूरत होती है अगर आपको किराने के दुकान से खरीच सकते हैं लेकिन अगर आपको इस में से कुछ भी किराने के दुकान में नहीं मिलता तो आप इसे भी online खरीच सकते हैं link description box में दिया है नीचे बताये link पर जाकर आप पक्टिन पाउडर का ओडर कर सकते हैं आपको बता दे कि एक किलोग्राम पैक्टिंग पौदर की कीमत 1500 रुपए है वहीं अगर आप इसे जादा quantity में लेते हैं तो आपको ये थोड़ा सस्ता पर सकता है वहीं एक किलो citric acid लगभग 70 रुपए काता है इस business के लिए आपको कितने लोगों की जरूरत है उसके बारे मे भी आपको बता देते हैं अगर business छोटे स्तर पर है तो इसके लिए दो लोग काफी है वहीं अगर business को मध्यम scale पर शुरू करना है तो पांच से आठ लोगों की जरूरत पड़ सकती है और बड़े scale पर शुरू करने के लिए 30 से अधिक लोगों की जरूरत होगी तो देखा आप jams and jellies का business जो है वो कम लागत में घर से शुरू कर सकते हैं और जो भी जरूरत की चीज़े हैं जो भी jams and jellies बनाने के लिए चीज़े सामगरी यूस होनी है वो आपको नजदीकी किराना स्टोर से मिल जाएंगे अगर नहीं मिलती है तो आप online order कर सकते हैं description box में हमने सब लिंक दे रखें हैं फिलाल मेरे चाने का वक्त आ गया है लेकिन वीडियो कर पसंद आया है तो like कीजिए क्योंकि हम बार बार आपसे कहते हैं क्योंकि आप कमेंट करते हैं लाइक करते हैं तो हमें motivation मिलता है और comment box में लिखकर आप पताते हैं कि इस चीज का business शुरू कर बाई बाई